पुरा मामला उस बक्त का है जब निवासी एहसान अली पुत्र जंडू अपने टेक्टर लेकर कोसी नदी के बांद पर कोसी नदी के बांद के अलावा रास्ताना होने की वजह से टेक्टर को अपनी चान को जोखिम में डाल कर कोसी नदी बांद के ढाल से नीचे उतार रहा था बांद का डाल जादा होने की वजह से टेक्टर का संतूलन अचानक बिगड़ गया और टेक्टर बांद के नीचे किसान एहसान के डक्टर के नीचे आने से मोके पर ही दर्दनाक मोत हो गई डक्टर साथ आए दूसरे यूवक ने डक्टर पलेटने की सूचना मैताका के साथ ही सत्यवान ने परीजनों को दी एहसान की मोत की खवा सुनकर गांग और परीजनों में कहराम सा मच गया आननफान पुलिस को सूचना दी गई पुलिस मोके पर बारदात पर पहुंची पुलिस ने सब को गबजे में लेकर पंचनामा भर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है जिससे म्रतक के सभी परिवारवालों का रोलू कर बुरा हाल है धरमेश सिंग है ग्राम मानपुपट्टी में रहता हूँ है हमारे गाउं में आज एक बहुती दुगत गठना हुई है एसान उर्फ कल्लू नेवासी मानपुपट्टी इनकी टेक्टर पर टेक्टर के नीचे दबने से मौत हो गई यह गाउं से अभी दुपेर में लभक दो घर से निकले थे खेजोतने के लिए यहां यह तटवंड है हमने कई वार तुमारी पिरसासन से भी गौहर लगाई है कि हमें जगे जगे तुमारी की इस पर रेंप दिये जाए जहां पर अब यहां से आप देख लो किवल एक रेंप है पूरे जंगल यहां से लेके और द्रतर करेगा उठकारीयों से बार बार तुमारी कि हम में लेया जाके और हमने बड़ी मुझ्किल से तो तुमारी साही फैन लगा यह शंप ख़ल दिया सारा बाल का पानी चला जा जाता था तो लोगों ने वह बंद करा है जब जाके बाल का पानी बंद हुआ है फिरसासन तो वहां ट्रप्लेट ने से अग्या दिनिश्प्रता क्या मामला ही कौन से नाओं का मामला है यह मामला मानपर पट्टी का है और यह ट्रपर लगवगिन की पच्पन के आसपास होगी कि चीज से मोट रही किया यह ट्रप्लेटने से जुटाई करने के लिए आये होंगे तो मोट के परी में तो लगवगिन कितने मार होगी लगवगिन की तुछास पच्पन के आसपास है